namaskar दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है ALA Omega 3 में। मैं हूं डॉक्टर दिव्या। दोस्तों, एक चीज़ जो हम सभी जानते हैं, जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे आपके घुटनों का जो दर्द है वो भी असहनीय हो जाता है। और आज तो हालात ये हैं कि most of the people who are in the age of 40 to 50 वो अपना नी रिप्लेसमेंट करा रहे हैं। आखिर इसके पीछे कारण क्या है? क्या न्यूट्रिशनल फैक्टर इसके पीछे कोई कारण बन सकता है, या फिर ALA Omega 3 हमें एक नई उम्मीद की किरण दिखा सकती है? जी हाँ, इसी के बारे में और डिटेल में बात करने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट्स। तो चलिए हम उनको इंट्रोड्यूस करते हैं। हमारे आज की पहली एक्सपर्ट है doctor Humera Bano. Welcome doctor.
Thank you.
Doctor Humera Bano is head of nutrition research department, Deccan Health Care. हमारी आज की दूसरी एक्सपर्ट है doctor Deepa Kadam. Welcome doctor.
Namaskar.
Welcome to the show. Doctor Deepa Kadam is MD Ayurveda और ये 15 साल से मुंबई में प्रैक्टिस कर रही हैं। चलिए दोनों का स्वागत करते हैं। Welcome doctor, welcome to the show.
Thank you.
Doctors, um, जैसे मैंने कहा, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ने लगती है we have ageing signs, और आज की डेट में in mid of forties you can say and starting of fifties एक एजिंग साइन जो बहुत ही प्रीडोमिनेंट होता जा रहा है वो है नी रिप्लेसमेंट। मैं नी रिप्लेसमेंट को एजिंग साइन इसलिए बता रही हूँ, I have seen people who are in you know late of their thirties, maybe thirty eight forty years के, they have got knee replaced, क्योंकि जो दर्द है वो असहनीय है, वो चल नहीं पाते हैं, they become you know addicted to sitting, क्योंकि वो कोई भी काम नहीं कर पाते हैं and becomes very difficult for them. आखिर इसके पीछे रीज़न क्या है? Is it nutrition या फिर is it lifestyle problem या फिर उनकी जेनेटिक या फिर हेरिडिटरी प्रॉब्लम है ये? इसके बारे में प्लीज़ हमें बताइए।
Actually joint knee knee replacement ये एक पैटर्न है, लेकिन जनरली अपने body में जितने सारे जॉइंट्स हैं उनमें कहीं ना कहीं स्वेलिंग, कहीं ना कहीं दर्द शुरू हो जाता है और ये एक एजिंग साइन मानी जाती है।
जी। जी।
और आज के जैसे पहले के ज़माने में आपने देखा होगा 50-60 में भी लोग आराम से काम करते थे, आराम से घूमते थे फिरते थे, उनको कोई तकलीफ़ नहीं थी।
करेक्ट।
लेकिन आज हमारी Lifestyle ऐसी हो गई, हमको कुछ खाना भी बनाना है, हम खड़े होके खाना बना रहे हैं, कहीं बैठने बैठने का काम नहीं कर रहे, कपड़े धोने वॉशिंग मशीन है। सेकंड थिंग, आहार मतलब जो खाना पीना है वो हम प्रॉपरली डाइट नहीं ले रहे। जितने न्यूट्रिएंट्स या जितने इसेंशियल थिंग्स अपने शरीर को चाहिए वो हम कहीं पर भी नहीं ले, हम ले रहे हैं जो फास्ट फूड है जिसमें कुछ भी न्यूट्रिशनल वैल्यू ज़्यादा नहीं है या एकदम नहीं के बराबर है।
नहीं।
वैसे चीज़ लेने से जो body में Lubrication चाहिए वो नहीं मिल रहा है, क्योंकि फैट में Lubrication होता है लेकिन अति मात्रा में फैट लेना भी उतना इम्पोर्टेंट नहीं है।
Okay.
ऐसी फैट होनी चाहिए जो प्रॉपरली जॉइंट्स को, प्रॉपरली बोन्स को Lubrication दे। तो वो सब लेने के लिए हमें प्रॉपर डाइट की ज़रूरी है, जो आजकल बच्चे या आजकल यंग जनरेशन भी नहीं ले रहे।
हम्म हम्म
थर्ड थिंग्स, बैठे बैठे काम करना। जॉइंट्स का ऐसे रहता है कि यूज़ it और लूज it.
आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी हुमेरा जी?
सब लोगों का ध्यान भी nutrition की तरफ जाता है तो बोन्स को स्ट्रॉन्ग करने में जाता है।
जी।
वो जो है कैल्शियम की दवा लेंगे, ठीक है, या फिर एक्सरसाइज भी करेंगे, लेकिन इतना नहीं करते कि हर जॉइंट जो है वर्कआउट हो, ठीक है।
करेक्ट।
तो इसके वजह से जो है कहीं पे Lubrication जो जॉइंट्स में, जिसकी वजह से मूवमेंट होता है, उसकी कमी हो जाती है, जिसकी वजह से जो है जॉइंट पेन्स शुरू होता है, क्योंकि ये लुब्रिकेंट होने के वजह से ही जो है जॉइंट्स में मूवमेंट रहता है, फ्रिक्शन जो बोलते हैं, ठीक है।
हम्म जी जी
जैसे जैसे ये फ्लूइड कम हो जाता है, साइनोवियल फ्लूइड जो कहते हैं, जो Lubrication देता है, तो जॉइंट्स जो है एक दूसरे को रगड़ना शुरू करते हैं, जिसके हाँ फ्रिक्शन
जी, फ्रिक्शन चालू हो जाता है।
घिसना।
जी।
हो जाता है, जिसके वजह से जो है जो ऊपर का लेयर जो है घिस जाता है, जिसके वजह से इन्फ्लेमेशन शुरू हो जाती है और फिर धीरे धीरे इन्फ्लेमेशन जो है पूरे हड्डी को खाने लगती है और फिर जो है दर्द हद से ज़्यादा बढ़ जाता है, असहनीय हो जाता है।
बढ़ जाता है। असहनीय दर्द जैसे मैंने कहा बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है उसे सहन करना।
हाँ।
अगर आप अपने कोई भी जॉइंट्स को, जैसे बेसिकली जो बड़ा जॉइंट नी जॉइंट सामने दिखता है, अगर आप उसके पर हाथ रख के आप अपने नी को घुमाएंगे तो भी कट कट ये जो नॉकिंग आवाज़ है वो इसीलिए हो रही है कि दो जॉइंट्स के बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड है, फ्लूइड में इसलिए बोल रही हूँ जिसको तेल बोलते हैं हम रेगुलर लैंग्वेज या वंगण बोलते हैं, तो वो ख़त्म हो रहा है।
नी जॉइंट जी। नॉकिंग या नॉकिंग वॉइस आती है। हम्म हम्म। जी। जी।
वो एक सबसे पहली साइन है, आपको आपकी जॉइंट्स बता रहे हैं कि हमें ऑयल चाहिए, हमें Lubrication चाहिए, ये आप वो आपसे मांग रहे हैं और आप फिर भी नहीं दे पा रहे हो, इसीलिए वो डिजीज़ और बढ़ता जाता है।
चाहिए। I think even our body is having lot of signs कि वो हमें खुद बताता है कि मेरी ज़रूरत क्या है, मुझे किस चीज़ की ज़रूरत है, मुझे किस चीज़ की किस मात्रा में ज़रूरत है, but still we don't listen to our body और हम उसे अवॉइड कर देते हैं।
मुझे चाहिए, हम्म, we are not following.
हम बोलते हैं जब तक चल रहा है चलने दो। I think बहुत सारी डिटेल्स में बात करना बाकी है, मगर इस वक्त we have to take a small break. Friends, now it's time for a small break, but break के बाद हम आपको बताएंगे कि अगर आपको जॉइंट प्रॉब्लम है तो ALA Omega 3 किस तरह से आपकी मदद कर सकता है। So stay tuned. Welcome back after the break. आप देख रहे हैं ALA Omega 3 और आज हम बात कर रहे हैं जॉइंट प्रॉब्लम्स के बारे में। दोस्तों, I know आपके कई सवाल होंगे, कई क्वेरीज होंगे। अगर आप जानना चाहते हैं और भी डिटेल में ALA Omega 3 के बारे में तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। याद रखिए हमारे फोन लाइंस आपके लिए 24/7 खुले हैं, so you can contact us.
Um, अभी तक हमने बात की कि जॉइंट प्रॉब्लम क्या है, वो क्यों हो रही है, उसके लिए Lubrication कितना इंपॉर्टेंट है, उसे healthy रखना कितना इंपॉर्टेंट है। मगर back to square one, if I am suffering from joint problem, if I am optioning for say knee replacement, और आपने जैसे कहा कि नी एक सबसे बड़ा जॉइंट है और ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती जा रही है, तो क्या ALA हमारी कोई मदद कर सकता है?
ALA जो है जॉइंट प्रॉब्लम्स में काफ़ी हद तक प्रिवेंट कर सकता है, पहली बात तो, क्योंकि जैसा मैंने कहा है कि जो है ये फ्लूइड कम होने की वजह से और इन्फ्लेमेशन की वजह से जो है प्रॉब्लम स्टार्ट होता है।
जी। जी।
तो जितने भी जो ड्रग्स वगैरह होते हैं बेसिकली जो है इन्फ्लेमेशन पे काम करते हैं, ये सिर्फ इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं, सो दैट इसकी वजह से जो है टेम्प्रेरी रिलीफ मिलता है, लेकिन फिर थोड़े दिन के बाद फिर बात वहीं पे आके रुक जाती है कि फिर से दर्द हो रहा है। जब तक पेन किलर्स लेते हैं या एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स लेते हैं तो रिलीफ मिलता है, लेकिन बात वहीं पे आके रुक जाती है। लेकिन जब आप ALA Omega 3 लेते हैं तो ये दो तरह से काम करता है, एक तो इन्फ्लेमेशन को कम करता है और दूसरा जो है जो फ्लूइड कम हो रहा है उसको, हाँ, Lubrication जो ऑयलिंग जो कहते हैं उसको सिंथेसाइज करने में भी उसकी मदद करता है।
Lubrication, ऑयलिंग,
सो दैट जॉइंट का मूवमेंट जो, जो आवाज़ आती है, आती है वो भी हम लोगों ने देखा है, ज, ज, हम लोगों के थोड़े कस्टमर्स है जिन्होंने ये यूज़ भी किया है products, और जो है विद इन वन वीक आके बता रहे कि जब उठते बैठते हैं तो वो आवाज़ भी कम हो जा रही, तो इससे पता चलता है कि ये Lubrication में भी काफ़ी हद तक मदद करता है।
जॉइंट्स में से आवाज़ आती है, पेशेंस कम हो गई है। एक सवाल, क्योंकि अ, हमने अभी तक बहुत सारे डिजीज़ेस के बारे में बात की है, this is a personal question, like if a person is suffering from heart disease as well as joint problem, so do he need to take a different supplements या एक ही सप्लीमेंट में उसके दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं?
जो लोग जॉइंट प्रॉब्लम से जूझते हैं उन लोगों के लिए जो है एक ही सप्लीमेंट काफ़ी है। स्पेशली जब आप Lubrication की बात करते हैं तो ALA Omega 3 लेंगे तो जो है वो Lubrication प्रोवाइड करता है।
करेक्ट,
लेकिन एक बात होती है कि जब काफ़ी हद तक बोन को बोन लग के जो है आ, हाँ आगे चले गया है, हाँ, degrading of the bone also starts, तो इसके लिए जो है और एक, एक सप्लीमेंट लेना पड़ता है जो है कैल्शियम है।
बहुत ज़्यादा आगे चला गया है, the degree of the problem increased. या या करेक्ट।
तो कॉम्बिनेशन ऑफ ALA और कैल्शियम दो भी लेंगे तो बोन को स्ट्रॉन्ग भी बनाएगा और साइड बाय साइड जो है Lubrication भी मिलेगा।
Doctor Deepa, you are Ayurvedic doctor, आपने एमडी किया है। हम सभी जानते हैं जो Ayurveda है 5000 साल पुराना है और I think आज की डेट में भी उतना ही अ, मददगार है जितना कि 5000 साल पहले था। तो क्या कहीं पर भी ALA Omega 3 का उल्लेख था, डिस्कशन कहीं ना कहीं था, उसके बारे में प्लीज़ हमें बताइए।
Actually as such ALA Omega 3 ऐसे कहीं पर भी नॉमेनक्लेचर Ayurveda में आपको मिलेगा नहीं।
क्योंकि ये जो है वो मॉलिक्यूल सिंथेसाइज मॉलिक्यूल है या फ्लैक्सीड ऑयल से निकाला हुआ है।
ओके,
Ayurveda बिलीव करता है कि यूज़ होल मेडिसिन, मतलब मेडिसिन जैसे फॉर्म है वैसे यूज़ करना है, लेकिन वो हमेशा पॉसिबल नहीं होता क्योंकि उस ज़माने में जो दवाइयाँ मिलती थी वो प्रॉपरली कल्टीवेटेड, ऑथेंटिक और स्टैंडर्ड थी।
ओके, correct, authentic थी, करेक्ट,
अभी जो मिल रही है वो बहुत सारी एडल्ट्रेटेड दवाइयाँ हैं।
करेक्ट,
तो इसीलिए Ayurveda का बेस लेते हुए, Ayurveda में डेफिनेटली उल्लेख है फ्लैक्सीड्स का, अलसी बीज या अतसी बीज जिसको संस्कृत में कहते हैं अतसी, तो उनका उल्लेख है जिसमें से omega three is one of the component synthesize होता है उसमें, और उसी को किसी भी सप्लीमेंट के हिसाब से यूज़ हो रहा है।
ओके, ओके,
Ayurveda में ओमेगा थ्री नाम नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ फ्लैक्सीड का उल्लेख और उसके उपयोग जो भी एंटी इन्फ्लेमेटरी है या मतलब बच्चों को अलसी बीज ऐसे यूज़ होते हैं कि जैसे खांसी हो गई, कफ हो गया, तो उनमें इम्यूनिटी भी बढ़ाता है और कफ को निकालने में भी काम आता है।
जी, इम्यूनिटी पावर को इंक्रीज करता है वो कहीं ना कहीं। ओके।
तो वही सेम काम, और जैसे आजकल के मॉडर्न रिसर्च के हिसाब से हमें पता चलता है कि Joint Pain में हो रहा है, हार्ट अटैक में हो रहा है, हाइपरटेंशन में हो रहा है, इन सब वेरियस डिजीज़ में कर सकते हैं।
अ, डॉक्टर, अभी हमने बहुत ही क्लियरली जान लिया है कि 5000 सालों से हमारे जो पूर्वज हैं या जो आयुर्वेदाचार्य थे उन्हें इसके बारे में नॉलेज थी, और आप जैसे रिसर्चर्स ने, आप जैसी कंपनीज ने आज इस चीज़ को कॉमन पब्लिक तक लेके आ रहे हैं, हम कॉमन प्लेटफॉर्म तक लेके आ रहे हैं ताकि उनके जो बेनिफिट्स हैं वो हर एक इंसान को मिल सके, हर एक जन जन में पहुंच सके और उसके जो इल इफ़ेक्ट्स जो हो रहे हैं डिजीज़ेस के और जो कमर्शलाइजेशन के जो इल इफ़ेक्ट्स हैं, Lifestyle डिसऑर्डर्स के जो इल इफ़ेक्ट्स हैं, उसे कम किया जाए। इसमें आप कुछ ऐड करना चाहेंगी?
जी बिल्कुल, ALA Omega 3 जो है शायद लोगों ने नाम नहीं सुना है, लेकिन ये अपने डाइट में पहले से है, लेकिन लोगों ने जो है इतना वेस्टर्नाइज्ड डाइट्स वगैरह अपनाया है और इसको अपने आप जो है डाइट में से एक्सक्लूड, हाँ, एक्सक्लूड कर दिया है, जिसके वजह से अब जो है इसको एक सप्लीमेंट के माध्यम से जो है लोगों तक पहुंचा रहे हैं और ज़रूरी भी है।
जी, निकाल दिया है, करेक्ट, तौर पे लिया जाता है और वो ज़रूरी भी है। It's mandatory to consume ALA Omega 3 as a
It's a
3
supplement.
nutraceutical, it's a
ji
nutraceutical
nutraceutical diet plus medicine, that's why it's a nutraceutical supplement.
sir, जब आप supplement, Supplement कहते हो तो that is what it means कि आपको जो है पूरा अपने डाइट से नहीं मिल रहा है, तो आपको जो है किसी दूसरे आधार पर डिपेंड करना है, तो you are supplementing your diet.
Ji,
That
I think जब हम एसेंशियल फैटी एसिड, क्योंकि बहुत हमने बात की है एसेंशियल फैटी एसिड, तो उसी नाम से, उसी टर्म से वी अंडरस्टैंड कि ये ज़रूरी है हमारे लिए और ये बहुत ज़रूरी है हमारी Health के लिए।
it's essential.
तो I think thank you very much doctors कि आपने इतना समय दिया और हमारे जो जनता है, हमारे जो व्यूअर्स हैं, उन्हें एजुकेट किया।
Thank you,
Thank you very much.
thank you.
Thank you.
दोस्तों, आज हमने जाना कि किस तरह से आपके जॉइंट प्रॉब्लम्स अब प्रॉब्लम नहीं रहेंगे अगर आप अपनाते हैं ALA Omega 3। अगर आपके पास है कोई क्वेरी या कोई सवाल, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे कांटेक्ट डिटेल्स हैं।
Now it's time to say you goodbye. But till we meet next in ALA Omega 3, please remember to add ALA Omega 3 to your plate. So take care.